Friends and welcome back to my channel once again Pharmacist for Everyone. आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ PGIMER की फार्मासिस्ट का एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में। आप लोग जानते ही होंगे PGIMER का फार्मासिस्ट एग्ज़ाम रिसेंटली 26 नवंबर 2022 में सुबह नौ बजे से 10:40 तक एक घंटा चालीस मिनट का हंड्रेड मार्क्स का एग्ज़ाम हुआ है, सीबीटी टेस्ट हुआ है। तो जो लोग अपीयर हुए थे इस एग्ज़ाम में, आप लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे होंगे कब PGIMER का ऑफिशियल सीबीटी टेस्ट का रिजल्ट आएगा। तो आप लोग के जानकारी के लिए मैं एक डिस्कस करना चाहता हूँ एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में। तो PGIMER का जो क्वेश्चंस लेवल था बहुत ही हार्ड लेवल था। बेसिकली प्रैक्टिकल बेस्ड बहुत क्वेश्चन आए थे। डायरेक्ट क्वेश्चन जैसे मान लीजिए फार्माकोलॉजी से, फार्माकोग्नोसी से डायरेक्ट क्वेश्चन बहुत कम आए थे। जैसे फार्माकोग्नोसी से कोई भी क्वेश्चन नहीं आया, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री से कोई भी क्वेश्चन नहीं आया, बायोकेमिस्ट्री से भी कोई क्वेश्चन नहीं आया। तो ज़्यादातर क्वेश्चन क्लिनिकल फार्मेसी बेस्ड आए थे। तो ज़्यादातर क्वेश्चन क्लिनिकल फार्मेसी बेस्ड। तो अब लोग जो अपीयर हुए थे एग्ज़ाम के लिए, अब लोग को क्या लग रहा है ऑफिशियल कट ऑफ या सॉरी एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या जा सकता है? आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। मैं expected cut off according to exam questions level मैं बताना चाहता हूँ को कितना कट ऑफ जा सकते हैं। तो अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ रह सकता है 56 to 60 marks. So unreserved cut off will be within 56 to 60 marks. For OBC candidate, for OBC candidate के लिए क्या जाएगा? ओबीसी कैंडिडेट के लिए 54 के आसपास कट ऑफ रह सकता है। ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए कौन क्या कट ऑफ जा सकता है? ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए 50 के आसपास कट ऑफ रह सकता है। एसटी कैंडिडेट के लिए 50 से नीचे ही जाएगा, 44 के आसपास कट ऑफ रह सकता है। तो मैं जो कट ऑफ के बारे में बताया ये एक्सपेक्टेड है, आप लोग ऑफिशियल मानकर मत चलिए, थोड़ा वेरिएशन आ सकता है, वो ऑफिशियल रिजल्ट आने के बाद पता चलेगा। आप लोग को जानकारी के लिए मैं बता दूंगा, रिजल्ट बहुत जल्दी आ रहा है, within maximum 15 days official website में PGIMER PHARMACIST का रिजल्ट आ जाएगा। तो जो लोग इंतज़ार कर रहे थे रिजल्ट के लिए, वो लोग को ज़्यादा दिन इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। Hope you understood my basic discussion. If you like my video, please share and subscribe my channel. Thank you for watching my channel.